तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले तो उन सभी विद्यार्थियों का, स्टूडेंट का मैं अभिवादन करता हूं कि जिनको नीट के अंदर अच्छे मार्क्स मिले हैं और ऐसे कई बच्चे कि जिन्होंने अच्छा स्कोर नहीं किया, तो उन लोग को बिल्कुल भी इन्फीरियरिटी फील नहीं करनी, क्योंकि नीट एक ऐसे ऐसे एग्जामिनेशन में एग्जामिनेशन है जिसमें कई बार फर्स्ट ट्राई के अंदर हो सकता है कि आपका क्लियर ना हो, तो you have to give second chance, right. तो अपनी प्रिपरेशन को मत छोड़िए और एक और आप ट्राई दे सकते हो अगर आपको लगता है कि नहीं मैं मेहनत करके इसमें अच्छा रिजल्ट पा सकता हूँ। एनीवे anyway, मुझे यहाँ पर आज ये खास करके बात करनी है कि कहीं ज़्यादा ऐसे बच्चे कि जिनको नीट के अंदर अच्छा स्कोर है और उनको कहीं कॉलेज में एडमिशन भी मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं वो चॉइस फिलिंग के अंदर गलतियां कर देते हैं। अब देखो, बात ऐसी है कि हर एक स्टेट के अंदर, चाहे वो गुजरात हो, राजस्थान हो, यूपी हो, अपना मध्य प्रदेश हो, व्हाटएवर कोई भी स्टेट हो, तो उनके स्टेट की एक स्पेसिफिक वेबसाइट होगी, जो MBBS हो, बीडीएस हो, होम्योपैथी हो, आयुर्वेदिक हो, उनके एडमिशन के लिए। अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपकी उस स्टेट की वेबसाइट पर जैसे ही एडमिशन ओपन होता है, एप्लीकेशन फॉर्म जैसे ही वो लोग मंगाते हैं, तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म तो भरना ही है। बाद में आपको क्या करना है, चॉइस फिलिंग के राउंड आएंगे। कई बार ऐसा होता है कि डायरेक्ट एप्लीकेशन भरने के बाद भी आप चॉइस फिल कर सकते हो, कई बार एक दो दिन के बाद आता है चॉइस फिलिंग का राउंड। तो जैसे ही चॉइस फिल का राउंड आता है तो बच्चे क्या गलतियां करते हैं, पहले एक बात समझ लीजिए कि यूजुअल सीक्वेंस बच्चों का क्या रहता है कि भाई मुझे MBBS में पहले एडमिशन लेना है, उसमें ना मिले तो डेंटल में जाऊंगा, उसमें ना मिले तो होम्योपैथी, फिर लास्ट में आयुर्वेदिक और लास्ट में फिर नर्सिंग भी चॉइस रहती है बच्चों की। अब देखिए प्रॉब्लम कहाँ पर हो रहा है, बच्चे जहाँ जिसको हम कह सकते हैं कि वो आसमानी गलती कर देते हैं ना, बहुत बड़ी गलती कर देते हैं। और ये गलती कौन सी है, मिसाल के तौर पर अगर उस बच्चे को गवर्नमेंट MBBS पहली चॉइस जैसे बच्चे ने कौन सी दी है, गवर्नमेंट MBBS, फिर प्राइवेट MBBS, फिर गवर्नमेंट बीडीएस, फिर चौथी चॉइस दी है प्राइवेट बीडीएस, फिर पांचवी चॉइस दी है पांचवी गवर्नमेंट होम्योपैथी, देन उसने दिया है प्राइवेट होम्योपैथी। अब आप एक बात समझिए कि इस सीक्वेंस में दिक्कत क्या है। अब जो उस बच्चे की अगर उसकी इच्छा ऐसी है कि मुझे अगर गवर्नमेंट होम्योपैथी में एडमिशन मिलता है तो मुझे प्राइवेट में डेंटल में जाना नहीं है, मिसाल के तौर पर वो बच्चे की इच्छा ऐसी है। अब गलती कहाँ पर उसने की कि पहली चॉइस तो उसने ठीक डाली, कौन सी, गवर्नमेंट MBBS, चलो उसमें एडमिशन नहीं मिला तो सिस्टम चेक करिए इसको, इस बच्चे को मिल रहा है मेरिट के हिसाब से, प्राइवेट MBBS में नहीं, उसमें भी नहीं मिल रहा। अब सिस्टम चेक करिए बीडीएस में मिल रहा है गवर्नमेंट में नहीं, उसमें भी नहीं मिल रहा। अब सिस्टम ने चेक किया कि इसको प्राइवेट बीडीएस में मिल रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो बच्चे ने पांचवी चॉइस कौन सी डाली थी, गवर्नमेंट होम्योपैथी की, चौथी चॉइस कौन सी डाली थी, प्राइवेट बीडीएस की। तो सिस्टम को क्या पता चला, अब सिस्टम को ऐसा तो है नहीं कि वो आपको कॉल करेंगे देखो भाई आपको इसमें एडमिशन मिल रहा है मैं आपको दे दूँ इसमें, नहीं, वो तो जैसे आपकी चॉइस फिल है उस पर ही वो एडमिशन मिलेगा। तो आपने पांचवा गवर्नमेंट होम्योपैथी को दिया था फिफ्थ नंबर, और फोर्थ नंबर आपने किसको दिया था? प्राइवेट बीडीएस को। लेकिन अंदर से आपको इच्छा क्या है कि मुझे एडमिशन लेना है, अगर मुझे गवर्नमेंट होम्योपैथी में मिल जाए तो मुझे प्राइवेट में बीडीएस में नहीं जाना। तो आपने गलती क्या कर दी कि वहाँ पर चौथा नंबर दे दिया है। चौथा नंबर किसको दे दिया है? प्राइवेट बीडीएस को, और इसीलिए सिस्टम ने आपको एडमिशन दे दिया। किसमें अलॉट कर दिया? प्राइवेट बीडीएस में, न कि गवर्नमेंट होम्योपैथी। अगर आप उसमें प्राइवेट बीडीएस नहीं डालते, अगर चौथा नंबर आप गवर्नमेंट होम्योपैथी डालते तो उसके अंदर आपको एडमिशन मिल जाता। तो आई होप कि एक क्रम, ये ऑर्डर जो है आपको समझ में आया होगा और इसी अनुसार आपको कहीं ना कहीं चॉइस फिल करनी है। ऐसे कहीं और एग्जाम्पल आप ले सकते हो, क्योंकि एक बार मुझे एक बच्चे का फ़ोन आया था, वैसे तो काफ़ी आते ही है, लेकिन एक कुछ बहुत बड़ी गलती उसने कर दी कि उसका क्या प्रॉब्लम हुआ कि सर मुझे प्राइवेट होम्योपैथी में मिल रहा है, हालांकि उसको चाहिए था गवर्नमेंट आयुर्वेदिक में, और उसका मेरिट भी तो, क्योंकि उस, उससे दूसरे बंदे के कम मार्क्स थे, लेकिन उसको होम्यो आयुर्वेदिक गवर्नमेंट में मिल गया। तो मैंने उसको बोला कि भाई तुमने गलती क्या की, तो वो तो बोला कि भाई मैंने कोई खास गलती नहीं की। मैंने उसको पूछा कि तुमने चॉइस फिलिंग में ऑर्डर कौन सा दिया है, order in the sense sequence कौन सा डाला है, तो उसने वही बताया कि भाई मैंने पहली चॉइस गवर्नमेंट MBBS, फिर प्राइवेट MBBS, फिर उसने बीडीएस तो उसको नहीं करना था, तो उसने डायरेक्ट दे दिया गवर्नमेंट होम्योपैथी और प्राइवेट होम्योपैथी, और फिफ्थ नंबर दिया गवर्नमेंट आयुर्वेदिक को। अब बताइए आप समझ गए होंगे कि उसने गलती क्या की। उसने गलती ये कर दी कि फोर्थ नंबर पर उसने प्राइवेट होम्योपैथी डाल दी, हालांकि उसको डालना था गवर्नमेंट आयुर्वेदिक, और फिफ्थ नंबर पे उसको डालना था प्राइवेट होम्योपैथी। अगर गवर्नमेंट आयुर्वेदिक में नहीं मिलता तो उसको जाना था प्राइवेट होम्योपैथी, लेकिन उसने ये गलती कर दी और ये बहुत ही बड़ी गलती। अब, अब उसको क्या करना पड़ा कि उसको उसी उस स्किप कर दिया उसने वो राउंड को। अब फिर सेकंड राउंड में उसको एडमिशन नहीं मिला। तो ये बात है। तो आप छोटी सी आपकी गलती चॉइस फिलिंग के अंदर आपको बहुत ही बड़ा इसका बुरा परिणाम आपको कहीं ना कहीं मिल सकता है। तो आई होप के वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो और ऐसे कहीं एजुकेशनल वीडियोस मैं इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। और फिर भी ये जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया है आई होप कि आपको समझ में आ गया हो, लेकिन फिर भी अगर इसमें कुछ डाउट्स हैं आपके तो नो डाउट आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। चलिए, thank you, thank you very much.